वर्गी की संवर्ग या पदानुकरम काल क्या है वर्गी की संवर्ग का मतलब है संवर्ग अलग अलग भागों में विवस्थित करना और यह क्या है वर्गी करन कहलता है ठीक है बाढ़ना वर्गी की वर्गी की अपी जो पर ने बात की थी वर्गी की का मतलब क्या है वर्गी आपस में अंत्य प्रजनन कर सकने वाले समुह को क्या करते हैं जाती किसे कहते हैं है जैसे होम मों क्या है मनुष्य की जाती है जितने भी मनुष्य है अनुससब की जाती क्या होगी उसके बाद में once sapiens once जाती के अंदर जब हम क्या करते है अलग अलग विवेदिता ये पाई जाती है ठीक है बहुत सारी जातिया हो जाती तो उन जातियों को समलित रूप में एक वंस में विवेदित अपन कर सकते हैं ठीक है या वंस की अगर अपन परिवासा देना चाहिए तो परिवासा क्या हो जाएगी जातियों के समुह को ठीक है सेथे चीमपाजी और उस्यवन कौन आता है या चीमपाजी आता है और उसे वंस को आता है यह ज़ो प्रब लिखा है यह क्या है जगत वरग गण कुल वंस जाती क्या है यह रखति को सबसे उपर ले जाती उसके और वह क्या होजाएगा अपड़े क्या करना है केवल नहीं के जए जाती की परिभास में कर सकने वाले अगर हम एक करन याभ याद है तो पर्तेक पद्ध की परिभास जो अपने आप आजाएगी और इसे यह और उसकी आप प्रतेक के समोह को कहते हैं कुल को गण कहते हैं गण के समुह को वर्ग के समुह को जगत कहते हैं तो यह प्रकार से अपनी परिवासा हो जाती है प्रतेक के समोह को अपन क्या कहते जाएंगे वर्ग जगत अब अगर अपने बाद देने मनुष्य की तो मनुष्य जो है वह सूपर जगत किसमे आता है जन्तु में उसके बाद में क्या हो गया यह अप लोगों को घान में होगा अगर यह अधिया अध्याय में पढ़ेंगे धन्यवासरम इस धन्यवाद हो झाल झाल झाल